हेलो इंडिया, प्यारे देशवासियों को मेरा अभिनंदन। मेरा नाम डॉक्टर कुमार पुनीत गोयल है और हमारे YouTube channel A to Z careers GK tricks में आपका स्वागत है। जैसा मैंने बताया था, मध्य प्रदेश से संबंधित मैं आपको ट्वेंटी लेसन देने वाला हूँ और ये मेरा सोलहवां लेसन, सोलह लेसन आपको मिल रहे हैं मध्य प्रदेश से संबंधित जीके के। तो शुरुआत करते हैं इस लेसन की, MP GK 16, मध्य प्रदेश से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। MPTET exam, MP PCS, MP police, इन सभी एग्जाम में ये क्वेश्चन काम आ सकते हैं आपके। A2ZCareers में मैं पिछले उनतीस सालों से पढ़ाता हूँ और मेरे पढ़ाए हुए हजारों छात्र आज गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं। तो तुरंत मेरे साथ जुड़िए और इन क्वेश्चंस को आपको लिखना भी है साथ साथ। मध्य प्रदेश में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लगा था? प्रेसिडेंट रूल 30 अप्रैल 1977 को मध्य प्रदेश में राष्ट्रपति शासन पहली बार लगाया गया था। भारत के प्रमुख पर्यटन केंद्रों में खजुराहो का स्थान कौन सा आता है? अगर पर्यटन केंद्रों की बात करें तो खजुराहो तीसरे स्थान पर आता है, थर्ड पोजीशन पे आता है, यानी बहुत से लोग यहाँ पे विजिट करते हैं खजुराहो के टेम्पल्स को। मध्य प्रदेश का साप्ताहिक अहिल्या वाणी राज्य के किस नगर से प्रकाशित होता है? मध्य प्रदेश का काफी फेमस साप्ताहिक अखबार है ये अहिल्या वाणी, ये राज्य में इंदौर से प्रकाशित किया जाता है। मकबूल फिदा हुसैन का संबंध निम्नलिखित में से किससे था? मकबूल फिदा हुसैन भी एक बहुत बड़े पेंटर रहे हैं। कहा जाता है सिनेमा के पोस्टर रंगा करते थे, पोस्टर्स पे आर्टिस्ट करा करते थे, बाद में ये बहुत बड़े आर्टिस्ट बन गए और ये माधुरी दीक्षित के फोटो बनाने के चक्कर में भी काफ़ी फेमस रहे। ये चित्रकला पेंटिंग से रिलेटेड है मकबूल फिदा हुसैन। मध्य प्रदेश के आदिवासी क्षेत्रों में किस योजना के तहत सचल औषधालयों की स्थापना की गई है? जीवन ज्योति इनको नाम दिया गया है। सचल औषधालय जो चल फिर सकते हैं, एक दूसरी जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं, आदिवासी क्षेत्रों में इन्हें जीवन ज्योति नाम दिया गया है। पूर्वाग्रह नामक मासिक पत्रिका किस संस्था द्वारा प्रकाशित की जाती है? पूर्वाग्रह नामक मासिक पत्रिका भारत भवन द्वारा जारी की जाती है। भारत भवन मध्य प्रदेश का एक कला भवन है जो भोपाल में स्थित है और काफी बड़ा है। निम्न में से कौन सा युग्म असत्य है? देखिए, इलेक्ट्रॉनिक कॉम्प्लेक्स इंदौर में है, ये बात सही है। कृषि कॉम्प्लेक्स छिंदवाड़ा में, ये बात सही है। चर्म कॉम्प्लेक्स देवास में है। हाईटेक कॉम्प्लेक्स ग्वालियर में है, ये बात गलत है। तो आपका ये आंसर सही है। मध्य प्रदेश के किस विद्यालय का नाम बदलकर सुप्रसिद्ध क्रांतिकारी मौलाना बरकतुल्ला के नाम पर रख दिया गया? भोपाल यूनिवर्सिटी का नाम क्रांतिकारी मौलाना बरकतुल्ला के नाम पर रख दिया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय जबलपुर में स्थित है, इसकी दो खंडपीठ है। हाई कोर्ट, मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट जबलपुर में, इसकी दो खंडपीठ है, वो कहाँ है? एक खंडपीठ इंदौर में है, दूसरी कहाँ है? दूसरी ग्वालियर में। तो जबलपुर में मेन हाई कोर्ट हो गया और जो दो उसकी सब्सिडरी खंडपीठ है, एक हो गई इंदौर में और दूसरी हो गई ग्वालियर में। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक का बटन दबाएं और आप एक हेयर टर्न करते हैं जब आप हमारी वीडियो को कई मिनट देख लेते हैं, हज़ार मिनट, पाँच हज़ार मिनट, तो आप ये हैट हमें डेडिकेट कर सकते हैं। आप हमारी वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर nine eight three seven two eight two three one eight है। आप इस मोबाइल नंबर पे मुझसे संपर्क कर सकते हैं और मेरे साथ जुड़ सकते हैं। मैं आपको अपने व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दूंगा जहां आपको इन सब की पीडीएफ भी मिल जाएंगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करने के साथ इस वीडियो को लाइक जरूर करें। इनमें से कौन सा जोड़ा बेमेल है, गलत है? उदयगिरी की गुफाएं विदिशा में है, जहाज महल मांडा मांडू में है, भरतरी की गुफाएं उज्जैन में है, ज्योतिर्लिंग अमरकंटक ये इसका गलत है। मध्य प्रदेश के किस स्थान में ग्रामोदय विश्वविद्यालय, जो पूरे विश्व में अपने ढंग की पहली यूनिवर्सिटी है, कहाँ इसकी स्थापना की गई थी? ग्रामोदय विश्वविद्यालय चित्रकूट में स्थापित किया गया। कहा जाता है चित्रकूट एक वो जगह है जहाँ पे भगवान राम ने अपने वनवास के 11 साल गुजारे थे, उसे चित्रकूट ही बोला जाता है। चित्रकूट मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में भी आता है। मध्य प्रदेश की सर्वाधिक ऊंची चोटी धूपगढ़, जो कि 1350 मीटर ऊंची है, निम्नलिखित में किस भाग में स्थित है? सतपुड़ा मैकाल श्रेणी में स्थित है। वर्ष 2001-11 के दौरान इंदौर मध्य प्रदेश का सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाला जिला रहा, बत्तीस पॉइंट सात प्रतिशत इसकी जनसंख्या रही। इस दिशा में दूसरा स्थान किस जिले का था? झाबुआ जिले का सेकंड पोजीशन मानी जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा बेमेल है? बारना बांध नर्मदा नदी पर यह गलत है। राजघाट बांध बेतवा नदी पर है, सही है। गांधी सागर डैम चंबल नदी पर है, यह भी सही है। बाण सागर डैम सोन नदी पर है, यह बात भी सही है। तो ये वाला आंसर आपको लगाना था जो कि बेमेल है। भोपाल के निकट मंडी द्वीप में देश का प्रथम ऑप्टिकल फाइबर का कारखाना किस देश के सहयोग से लगाया गया? जापान के सहयोग से ये लगाया गया है। ग्रामीण क्षेत्र की भूमि निर्धन महिलाओं की सहायता के लिए मध्य प्रदेश में कौन सी योजना चलाई जा रही है? आयुष्मती योजना। आयुष्मान योजना से इसे मर्ज मत कीजिएगा। आयुष्मान योजना हेल्थ इंश्योरेंस देती है लगभग 30 करोड़ लोगों को पूरे भारतवर्ष में। और ग्रामीण क्षेत्रों की भूमि निर्धन महिलाओं को, जिनके पास भूमि नहीं है, उन्हें सहायता देने के लिए मध्य प्रदेश की ये योजना है आयुष्मती योजना। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा चलाया जा रहा अंत्योदय कार्यक्रम किस नाम से जाना जाता है? पंडित दीनदयाल उपाध्याय के नाम पे से रखा गया दीनदयाल अंत्योदय कार्यक्रम।
निम्नलिखित में से किस वृक्ष से गोंद प्राप्त किया जाता है? बबूल के पेड़ से सबसे ज्यादा गोंद प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोविंद वल्लभ पंत सागर का विस्तार उत्तर प्रदेश व आधे मध्य प्रदेश दोनों राज्यों में है। यह मध्य प्रदेश के कौन से जिले में है? मध्य प्रदेश के सीधी जिले में यह आता है। मध्य प्रदेश में तेंदू पत्ता सर्वाधिक किस उद्योग में प्रयुक्त होता है? तेंदू पत्ते की बीड़ी बनती है, यह मध्य प्रदेश में पाया जाता है तेंदू पत्ता, और इससे बीड़ी बनाई जाती है। वास्तुकला की प्रमुख पुस्तक सम्रांगन सूत्र के लेखक कौन है? राजा भोज। भोपाल की जो नहर है उसमें आपको राजा भोज की मूर्ति मिलेगी। सम्रांगन सूत्र के लेखक थे वास्तुकला की। मध्य प्रदेश सरकार लोक कलाओं के लिए निम्नलिखित में से कौन सी फेलोशिप देती है? चक्रधर फेलोशिप देती है। नर्मदा घाटी विकास निगम किस वर्ष गठित किया गया था? 1981 में गठित किया गया था। तो प्यारे छात्रों, जो मैं आपको ये क्वेश्चन बता रहा हूँ ये मध्य प्रदेश की जीके के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मध्य प्रदेश में बैडमिंटन के लिए एक इंडोर स्टेडियम बनाया गया, यह कहाँ नहीं है? देखिए जबलपुर में भी है, भोपाल में भी है, इंदौर में भी है, सागर में नहीं है। ये मेन सिटी है, इनमें इंडोर स्टेडियम है बैडमिंटन का। बैडमिंटन का काफ़ी झुकाव है मध्य प्रदेश में। निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश के किस मुख्यमंत्री का कार्यकाल सबसे कम रहा है? राजा नरेश चंद्र का कार्यकाल सबसे कम रहा है। अच्छा, यहाँ एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, मध्य प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? ये आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। भोपाल ट्रेजेडी नामक पुस्तक के रचयिता कौन थे? एम अरुण सुब्रमण्यम भोपाल ट्रेजेडी नामक पुस्तक के रचयिता थे। मध्य प्रदेश का खेल कूद साप्ताहिक समाचार पत्र खेल हलचल कहाँ से प्रकाशित होता है? ये भोपाल से प्रकाशित किया जाता है। भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी भी है। मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस साहित्यकार को लोकसभा में सर्वाधिक समय रहने का अवसर मिला? सेठ गोविंद दास को। राष्ट्रीय पत्रकारिता यूनिवर्सिटी संस्थान भोपाल की स्थापना कब की गई थी? 16 जनवरी 1990 को की गई थी। मध्य प्रदेश में चांदनी तापीय विद्युत केंद्र निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थापित हुआ है? नेपा नगर में स्थापित हुआ। मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से कौन सी प्रतियोगिता क्रिकेट से संबंधित है? देवी शील्ड प्रतियोगिता क्रिकेट से संबंधित है। मध्य प्रदेश की निम्नलिखित में से कौन सी प्रतियोगिता बैडमिंटन से नहीं है? गुलाब गुलाब राम चड्डा cup, Rajendra Singh cup, master Khandekar challenge trophy, ये सारी बैडमिंटन से रिलेटेड हैं, केवल रजनी शर्मा कप गलत है।
निम्नलिखित में से कौन सा नगर महाकाव्य काल का नहीं है? विराटपुरी, उज्जैनी, महिष्मती, जिसे महेश्वर के नाम से भी जानते हैं, ये सारे महाकाव्य काल के हैं, लेकिन भोपाल क्योंकि एक रियासत थी, बाद में ये बनी। तात्या टोपे को मध्य प्रदेश के किस स्थान पर फांसी दी गई थी? शिवपुरी में, जिसे हम शिवपुरी के नाम से भी जानते हैं। तात्या टोपे को यहाँ पे फांसी दी गई थी। गोंडी ग्रामर गोंड आदिवासियों की भाषा है, इसके रचयिता कौन थे? गोंडी ग्रामर ग्रियर्सन और चेटरन बिशप ने लिखी। ये मेरे कुछ क्वेश्चन थे अनअकैडमी पर। अनअकैडमी पे डॉक्टर पुनीत गोयल के नाम से आप मुझे सर्च कर सकते हैं। सर्च बॉक्स में मेरा नाम डालिए और मुझे फॉलो का बटन जरूर दबा दीजिए, फॉलो जरूर कर लीजिए, फॉलो का बटन दबाकर। और ये डेडिकेशन है जो आप हमें हैट डेडिकेट कर सकते हैं, जो भी हम आपको क्लास कराते हैं उसके लिए। God bless you, thank you very much and I hope you will really like this video. अगर आप शेयर करते हो तो कम से कम दो लोगों को जरूर ये वीडियो शेयर करें। Thank you very much for the day, will meet tomorrow, God bless you. तो प्यारे छात्रों देखिए, मैंने आपको ये बताया है अभी स्पेशल मध्य प्रदेश जीके के बारे में। मध्य प्रदेश जीके के बारे में बताने के साथ साथ मैं आपको यहाँ पे अपने यूट्यूब चैनल के बारे में भी बता देता हूँ। देखिए, अपने मोबाइल में यूट्यूब का लिंक खोलिए और यूट्यूब के एप्लीकेशन में मेरे चैनल का नाम डालिए, A2ZCareers GK tricks। और मैं हमेशा कहता हूँ, आप जब भी मेरी वीडियो देखें तो आप सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दें और बेल वाला आइकन भी दबाएं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है, कुछ यूनिक फीचर लगता है, बिल्कुल अलग कंटेंट हम आपको देते हैं। आप मेरी वीडियो जब भी देखेंगे, अभी मैं जैसे आपको लगातार मध्य प्रदेश जीके और बीच बीच में कुछ करंट अफेयर्स देता हूँ, एक सीरीज मैं स्टार्ट करता हूँ। अब मध्य प्रदेश जीके के बाद मैं आपके लिए चाइल्ड डेवलपमेंट शुरू करने वाला हूँ। चाइल्ड डेवलपमेंट एक इंपॉर्टेंट पार्ट है जो आपके टेट एग्जाम के लिए बहुत ज़बरदस्त, बहुत काम आने वाला है। तो मेरे चैनल के साथ तुरंत जुड़िए, सब्सक्राइब कीजिए और एंजॉय कीजिए इन चीज़ों को। Thank you very much for the day. और ये क्वेश्चन जरूर अटेम्प्ट क्या करें, हमेशा मैं एक क्वेश्चन डाल देता हूँ करंट अफेयर्स का कम्युनिटी में। कम्युनिटी टैब में जाइए और इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट जरूर किया करें। Even you can write up your problems related to study on my WhatsApp number 9837282318. I will try to give you some solution for your problem. The knowledge house of unlimited limited is A2Z Careers. ज्ञान का भंडार, जहाँ ज्ञान के सीमा की कोई सीमा नहीं है। A2Z Careers. Thank you very much for the day. We will meet tomorrow. Sayonara.